नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा cinder media में लगा हुआ Rose flower plant की Repotting कैसे करेंगे, यानी कि छोटे पॉट में सिक्स इंच पॉट में लगा हुआ Rose flower plant की Repotting अभी आप कैसे करेंगे। पूरा वीडियो देखिएगा, तब आप लोग बहुत अच्छे से समझ पाएंगे आपको कैसे Repotting करना है। मेरे पास एक सिक्स इंच पॉट में लगा हुआ Rose flower plant है। देखिए इसमें बहुत अच्छे अच्छे रूट्स निकला हुआ है। ये देखिए वाइट रूट्स आ रहा है। इस फ्लावर प्लांट की Repotting अभी मैं अगर कर दूँ तो ये फ्लावर प्लांट बहुत ज़्यादा बुशी हो जाएंगे और बहुत जल्दी इसका ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए Repotting करना बहुत ही ज़रूरी है। सिक्स इंच पॉट में लगा हुआ cinder media की रोज़ फ्लावर की जो प्लांट है, इस प्लांट की Repotting करने के लिए सबसे पहले ये प्लांट को हमको निकालना है। ये देखिए यहाँ पर दो प्लांट है, तो दोनों प्लांट की जो रूट बाउंड है बहुत ही अच्छा रूट बाउंड हो चुके हैं। इसका मैं थोड़ा सा नीचे से दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए रूट बाहर की ओर आते जा रहा है, तो अभी हमको इसको Repotting करना है और अभी अगर Repotting नहीं करेंगे तो इसका जो ग्रोथ है, ग्रोथ बहुत अच्छा नहीं होगा। इसमें दो ब्रांच है, ये देखिए एक ब्रांच यहाँ पर गए और उसके बाद मल्टीपल ब्रांचेस हुआ है। एक ब्रांच इधर गए हैं और इसके बाद दो ब्रांच आया है। देखिए एक में बर्ड्स है, लेकिन बर्ड्स में कीड़े लग चुके हैं और उसमें बहुत बड़े बड़े होल कर दिए गए हैं। ये देखिए, लेकिन अभी हमको बर्ड्स नहीं चाहिए, बर्ड्स को कट कर देना है। सेकेंड प्लांट में दो ब्रांच है और दो ब्रांच में देखिए एक ब्रांच में कुछ और भी ब्रांचेस है। ऐसे करके हल्का सा बुशी हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन अभी हम Repotting जैसे ही कर देंगे और इसमें मल्टीपल ब्रांचेस आना स्टार्ट हो जाएगा। Repotting करने से पहले कुछ बात आप लोगों को शेयर कर देता हूँ। ये देखिए जितनी भी ओल्ड लीफ है, ये ओल्ड लीफ इन्फेक्टेड है। इनकेस अगर इन्फेक्टेड नहीं भी होंगे, ओल्ड लीफ जितनी भी होंगे पूरे कट कर देंगे, एक भी ओल्ड लीफ नहीं रहना है। और जो न्यू न्यू लीफ आए हैं, न्यू लीफ अच्छे हैं और न्यू लीफ को आपको रखना है, इस बात को ध्यान रखना है। एक सीजर लेंगे, एक सीजर की हेल्प से आपको लीफ पूरे अलग कर देना है, ऐसे करके जितनी भी लीफ है पूरे लीफ अलग कर देना है। सेकेंड प्लांट में भी जितनी लीफ है पूरे लीफ को हम हटा देंगे।
पूरे लीफ हमने हटा दिए हैं। सेकंड प्लांट के भी पूरे लीफ हटा दिए हैं और जो ऊपर बर्ड्स था बर्ड्स को भी हटा दिए हैं। जो न्यू लीफ है, न्यू लीफ को हमको रहने देना है, इसको कट नहीं करना है। लेकिन और एक जो टिप्स है, ये देखिए, ये ब्रांच में एक बर्ड्स आएंगे और बर्ड्स जैसे आएंगे उसको भी कट कर देंगे। अभी हमको फ्लावर नहीं चाहिए है। इसके बाद अभी हमको Repotting कर देना है। जैसे हम Repotting करेंगे उसके 10 दिन बाद इसमें न्यू न्यू ब्रांचेस आना और स्टार्ट हो जाएंगे। ये देखिए, जितने भी नोट्स देख रहा है पूरे नोट्स एक्टिव हो जाएंगे। एक्टिव होने के बाद बहुत सारे ब्रांचेस आएंगे और हमारे फ्लावर प्लांट फिर से बुशी बन जाएंगे। ऐसे करके आपको Repotting करना है। Repotting करने के टाइम जो छोटे-छोटे बात है इसको ध्यान में रखते हुए आप Repotting करें तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। Repotting करने के लिए सबसे पहले हमको एक पॉट सिलेक्शन करना है। देखिए, ये 6 इंच पॉट है, हो सकता है आपका 8 इंच हो। 8 इंच से आपको 10 से 12 इंच में देना है और अगर 6 इंच है तो 8 इंच की पॉट में देना है। ये देखिए, मैंने एक 8 इंच की पॉट लिए है, 8 इंच की पॉट लिए है और उसमें ड्रेनेज होल कवर करने के लिए मैंने 12 एम एम की कुछ cinder है मेरे पास, वो मैंने नीचे डाल दिए हैं और इसका ड्रेनेज होल कवर हो चुके हैं। इसके बाद हमको जो cinder लेना है वो cinder, ये देखिए मेरे पास टू टू एट एम एम की जो साइज़ है उसी साइज़ का cinder है। कुछ cinder मैं पॉट में फिल कर दूंगा ऐसे करके। ये देखिए, कुछ cinder मैंने फिल कर दिए हैं और हाथ से थोड़ा सा बिखेर देंगे इसको। ये देखिए, ये हो गया। इसके बाद हमको ये जो प्लांट है, प्लांट को निकलना है। ये देखिए, ऐसे करके हमको पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद आप दो हाथ से पकड़ेंगे और इसके बाद ऐसे पलटा देना है। पलटाने के बाद कुछ cinder ज़रूर नीचे गिर जाएगा, जो लूज cinder है ऊपर की वो गिर जाएंगे, लेकिन उससे कोई भी दिक्कत नहीं है। और इसके बाद ये जो पॉट है, पॉट की किनारा को किसी चीज़ के ऊपर थोड़ा सा ठोकर मार देंगे तो आपके जो प्लांट है, प्लांट आपके हाथ में आ जाएगा। ऐसे करके आपको पॉट से प्लांट को निकालना है, खींचकर कभी भी मत निकाले, और नहीं तो आपकी फ्लावर प्लांट की जो रूट है, रूट डिस्टर्ब हो जाएगा। चलिए मैं निकाल कर लेकर आता हूँ। ये देखिए दोस्तों, प्लांट को निकाल लिया गया है और इसका जो रूट है, रूट आप लोग देख पा रहे हो, बहुत ही अच्छा रूट है। मैं एक बात कहना चाहूँगा, ये प्लांट जब आप Repotting करेंगे एक दिन पहले इसको पानी देना बंद कर देना, और नहीं तो आपका फ्लावर प्लांट की जो रूट है, रूट सिस्टम डैमेज हो सकता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। ये मेरा फ्लावर प्लांट की जो मीडिया है थोड़ा सा अभी गीली है, ऐसा गीली कंडीशन में आप रिपोर्ट ना करें। फ्लावर प्लांट को निकाल लेने के बाद अभी देखिए पॉट में हमको बैठालना है। ये हमारी पॉट है, पॉट में हम आराम से बैठाल देंगे। काइंडली आपकी मीडिया जिस टाइम गीली रहते हैं उस टाइम आपको बिल्कुल भी Repotting नहीं करना है। एक दिन पहले आप पानी देना बंद कर दीजिए, मीडिया ड्राई हो जाएंगे, उसके बाद आप Repotting करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। ये जो cinder है बहुत सारे झड़ चुके हैं, इतने cinder यहाँ से झड़ेगा नहीं। प्लांट को पॉट के ठीक बीचों बीच बैठल दिया गया है। देखिए और एक बात मैं दिखाता हूँ, ये देखिए एक नीचे से सकर निकल रहा है, ये देखिए सकर है, ये देखिए। तो ऐसे अगर सकर निकले तो इसको अपने को तोड़ देना है, कट देना है। ये देखिए नीचे से ये जंगली ब्रांच के साथ यहाँ पर ग्राफ्ट किया गए थे, जंगली ब्रांच के नीचे से एक ब्रांच आ रहा है, इसको शकर कहते हैं। इसको हमको नहीं रखना है, अलग कर दिए हैं। पॉट की ठीक बीचों बीच प्लांट बैठ चुके हैं। अभी हमको cinder से फिल कर देना है। cinder से धीरे धीरे करके हम फिल करेंगे। चारों साइड से हम cinder डाल देंगे ऐसे करके। इन केस आप लोग अगर ओनली cinder में Rose flower plant को ग्रो नहीं कर पाते हैं तो वो कंडीशन में आप 80% cinder के साथ 20% वर्मी कंपोस्ट, एक मुट्ठी हॉर्नमिल, एक मुट्ठी बोन मिल, आधी मुट्ठी नीम खली ऐड करके भी आप ग्रो कर सकते हैं। और इन केस आप लोग अगर बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं कर सकते तो वो कंडीशन में आप वर्मी कंपोस्ट मिलाइए, अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको भी। और पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा, कम पानी देने से भी काम चल जाएंगे। और इन केस आप अगर प्योर cinder में ही ग्रो करते हैं और उसके बाद भी थोड़ा सा अच्छा रिजल्ट नहीं मिलते हैं और पानी देने के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम बनता है, तो वो कंडीशन में जैसे हम प्लांट लगा लेंगे, लगाने के बाद आप एक से दो मुट्ठी सैंड, थोड़े से बड़े दाने की जो सैंड है उसी सैंड को आपको लेना है। कंस्ट्रक्शन में लगने वाला जो सैंड है, सैंड लेना है दो मुट्ठी।
और लेने के बाद पहले प्लांट ऐसे लग जाएंगे। ये मान लीजिए मेरा प्लांट लग चुके हैं। इसके बाद दो मुट्ठी सैंड लेके इसके ऊपर से आप डाल देंगे। डाल देने के बाद वाटर डाल देना, यानी कि वाटरिंग कर देना। तो जो सैंड है, सैंड ऑलमोस्ट हमारे प्लांट की जो रूट है, रूट जोन में जाके सेट हो जाएगा और हमारे फ्लावर प्लांट की रूट जोन को हमेशा मॉइस्ट बना के रखेगा। तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इनकेस आप अगर मेरे जैसा ही प्योर cinder में लगाते हैं तब भी आपको सेम रिजल्ट मिलेंगे और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन cinder की size two to eight M M होना चाहिए। आप अनवाश्ड लीजिए, वाश्ड लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो आपके पास मिल जाते हैं आप उसी को लीजिए, उसी में ही आपकी Rose flower plant बहुत ही अच्छा होगा, अच्छा ग्रो करेगा। ये देखिए मेरा और भी Rose flower plant जो छोटे-छोटे हैं, ये सब फ्लावर प्लांट भी काफ़ी अच्छा से ग्रोथ स्टार्ट कर लिया है। ये देखिए ऐसे करके आपकी Rose flower plant भी बहुत जल्दी ग्रोथ स्टार्ट कर लेंगे। ये देखिए एक बात मैं कहना चाहूँगा, आप लोगों को अभी छोटे-छोटे फ्लावर प्लांट की प्रूनिंग नहीं करना है। सिर्फ पत्ते को अलग कर दीजिए और जितने बर्ड्स है बर्ड्स को अलग कर दीजिए, और कुछ नहीं करना है। इसके बाद हमको अभी इसमें वाटरिंग करना है। देखिए ये हमारे फ्लावर प्लांट लग चुके हैं। कोई एक टूल्स लेंगे, टूल्स की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि कोई भी एयर बकेट ना रहे। कोई भी एक टूल्स की हेल्प से आपको ऐसे करके प्रेस ज़रूर करना है। ये देखिए cinder बिल्कुल गैप जगह पे जाके सेट हो जाएगा, कोई भी अलग से एयर बकेट, बड़े-बड़े एयर पॉकेट नहीं रहेगा। ये बहुत ज़रूरी है, इसको ध्यान रखिए, क्योंकि अगर ज़्यादा बड़े एयर बकेट रहेंगे उस जगह पर फंगस का अटैक ज़रूर होगा और आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। ये देखिए इसमें अब और भी कुछ cinder देना है। ये हमारे फ्लावर प्लांट लग चुके हैं, फाइनली लग चुके हैं। अब वाटरिंग करना है। वाटरिंग के लिए हमको एक लीटर वाटर लेना है। देखिए एक लीटर मैंने वाटर ले लिए है और ये मेरे पास फंजीसाइड है। आपके पास कोई भी फंजीसाइड होगा तो आप दो ग्राम क्वांटिटी में फंजीसाइड लीजिए। ये देखिए मैंने दो ग्राम क्वांटिटी में फंजीसाइड ले लिए हैं और ये वाटर में डाल दिए हैं और इसके बाद अच्छा से मिक्स कर देंगे।
ये देखिए वाटर के साथ डिज़ोल्व हो चुके हैं। अब हमको ये वाटर इसमें डाल देना है। फर्स्ट टाइम आपको वाटरिंग बहुत ही अच्छा से करना है ताकि जितनी भी cinder है पूरे cinder गीली हो जाए। वाटरिंग के बाद देखिए नीचे से वाटर, एक्स्ट्रा वाटर जो है वो पासेस हो चुके हैं। ऐसे करके आपको Repotting करना है। कोई भी अगर क्वेरी है तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके ज़रूर क्वेश्चन कीजिए, आप लोगों की पूरे क्वेश्चन की आंसरिंग कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.